येस तो चैप्टर आगे पढ़ रहे थे और कल हमने नॉमेंट लेचर तो डिसकस किया आई यूपीसे नेमिंग जो बुक में गिवन और जैसे मैंने कल बताया था कि एक लेक्चर हम रिविजिन का भी रखेंगे तो आज हम आई यूपीसे नेमिंग ही देखते है इट इस रि भी में मोस्ट प्रॉबेबली हम यूपीसे का लेंगे जिसमें 12th के सारे फांक्शिनल गूप और वे लेक्चर के बैस बाद भी तुम हेलों है जो arrange में जो आ यू पेसी naming है जो table में given है, जो context question में given है, जो exercise के question में given है, that you can write. और उसमें कोई doubt हो तो तुम पूछ सकते हो. Most probably आज के lecture के बाद, तुम ने कोछो कर ही सकçarे़ी sug अइब जो… में पढ़ना है एंड उसमें क्या है बेसिक रूल्स एंड टर्म्स है सारी जो इलेवेंथ में पढ़ ली थी अब 12 में वापस नहीं आये है जो 11 में पढ़ ली थी वही अगें वो जो मुख में लिखी हुई है NCRT वही सेम रिपीट में अभी यहां नहीं करने वाला है लेकिन उसके ही जो रूल्स ए रेगुलेशन है वही मैं तुम्हें बता दूंगा तो प्रैक्टिस करते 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 तुम्हें फिर चुणिक करते करेंया ड़ियंकि करते कि सबसे पहले इसह करें मंटिक्ला डाइम मर्मशा मतया में पूछ लिया है इसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ प्यॉर एंड अप्लाइड केमेस्ट्री उसका फुल फॉर्म है याद रखना पूछा गया है एक एक मार्क में 1919 में उसका establishment हुआ है यह organization का 1919 मतलब मानलो फर्स्ट वर्ल वर्ल के बाल उसका establishment हुआ है इसमें जो वर्ड है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ इंटरनेशनल पूरे दुनिया का union मतलब group organization है किस चीज का दो चीज है pure chemistry and applied chemistry यह सब समझने के लिए है ऐसा कुछ पूछा नहीं जाएगा pure chemistry मतलब जो हम पढ़ रहा है academic study वो सारी आती है pure chemistry और industry में जो दवाय बनती है और जो भी chemistry biochemistry or whatever जो industry related chemistry है वो chemistry को हम बोलते है applied chemistry applied chemistry मतलब application based chemistry जिसकी तुमने application ली मतलब तुमने use लिया जैसे कि तुम कोई law पढ़ रहे हो कोई law पढ़ रहे हो और फिर उसका तुम application use कर रहे हो okay as a application use कर रहे हो तो वह हो गया उसका application उसे applied version और से applied physics applied chemistry like that okay so international union of pure and applied chemistry तो यह pure chemistry जो हम पढ़ रहे है पढ़ रहे है मतलब 11-12 में आगी जाके सबोस्तुम chemistry में ही bachelor's करो chemistry में master's करो और से chemical engineering करो अगर उस साइड जा रहे हो तो वह सारा का सारा क्या है academic study मतलब pure study okay और फिर उसकी application उसके बाद अगर तुम job related job कर रहे हो industry में और वह chemical line है जैसे कि हमारा तो मतलब एविया ही है और से जगा ही है पूरी की पूरी chemical zone chemical pharmaceutical petrochemical जो भी बोलो तो भरुच आता है जस्ट मुझे दो दिन पहले ही पता चला कि भरुच डिस्ट्रिक्ट गुजरात का third most third or second second most मतलब second third कोई भी बोल सकते हो पहला है एम्दाबाद गांदी नगर है तो एम्दाबाद गांदी नगर को एक गीन है तो वह पहला और दूसरा भरुच सबसे ज्यादा वेल्दी और ग्रो करने वाला निस्ट्रिक्ट है सोचो मतलब जहां से सबसे ज्यादा इंकम आती है पूरे गुजरात में वह भरुच है सारी इंकम सारी इंकम अगर निकाले तो सबसे ज्यादा वेल्च क्रियेशन में भरुच का नाम है वह first है एम्दाबाद और second है नर्मदा रिवर के बैंक पे यह जो अंक्रेश्वर दहेज और से पानुली जगड़िया इतनी सारी जीएडिसी और से स्पेश्यल एकोनोमिक जोन एक साथ आ गया है इसलिए नंबर ओफ कंपनी इतनी कंपनी एशिया में अंक्रेश्वर जीएडिसी तो एशिया में एक नं क्यों क्योंकि एन्वार्मेंट पॉलिएशन बढ़ गया आज की डिट में भी वही है हमें तुम जाओ तो वहां का पानी और वहां की एर बहुत ज्यादा पॉलिटेर है आरो वाटर के विदा विदा विदाउट तो तुम वहां रही ही नहीं सका तो ऐसी कंडिश्वर बात कि इन लोग के नाम सेम ना हो जाए मतलब जैसे हम लोग इतने ज्यादा जैसे कि इतने टाइप एव लोग है तो हमारा तो कॉमन हो जाता है न न लेकिन फिर भी लोग ट्राइब करते हैं नाम रखने के टाइंब यह यह तो बहुत जनरल नाम है ऐसा बोलते हैं चिन्टु तो अब लोग क्या कर रहे है कि ऐसा कुछ अटपटा दो तीन वर्ड को मिक्स किया और ऐसा वर्ड रख रहे है मतलब ऐसा वर्ड बनाएंगे और फिर बोलेंगे यह नाम रख लो क्यों अलग सबको अलग चाहिए उके एक्सेप्शन चीज मतलब एक्सेप्शन बना है कोई चीज भी खरीत है तो सबसे जयदा दामन हो तो नहीं पर्चेस करते हैं आं यह अलग लगना बर्चेश करने और द हो तो चलेगा क्यों फूननी चलेगा क्रों लेकिन ऑईप Sounds भी और तो चलेगा कोई भी दो compound के नाम और से molecule के नाम सेम ना हो जाए किसी के भी नाम सेम होने चाहिए नहीं तो उन्होंने पूरा रिसर्च किया और रिसर्च के बेस पे उन्होंने पूरा यूपासी नेमिंग कैसे करने है रूल्स रेगुलेशन दिये है हमें जो इंपोर्टन है एकक्दम एक्दम पॉइंट आ क्यों बता रहा हूं ज्यादा कुछ बताई नहीं नहीं वाला क्योंकि बुक में बहुत चारे रूल्स एगूलेशन है जितना इंपोर्टन है जिससे त तो पेल को grow करने के लिए की चाहिए तो भाई ऐर चाहिए, sunlight चाहिए, नीचे जमीन चाहिए, पानी चाहिए, ओके और पेल तो हैनी, तो यह हमारा word root है, अब word root को support चाहिए, तो suffix one and one degree suffix and two degree suffix, तो माननों यह नीचे के है, मतलब से soil है and water है, यह दुन हो गे, और यह उसके बाहर वर्ड रूट जमीन के ऊपर भी बाहर की साइड दे भी उसको सपोट चाहिए तो वह है वन डिगरी प्रिफिक्स दण तो इससे कुरा हमारा अफ यामिंग बन जाएगा ओके चल्ड तो यह सब क्या है सरो वर्ड रूट नंब्च चेन पर बीजा बात में लेकिन वर्ड रूट क्या है अमब्च जितने वर्ट algun होंगे वह हमारा वर्ड रूट हो जाएग strict गया की एक लो तीन चार पाफ चे पहले से सेचुरेटीटेर हाइडर कार्बन है या ऑन वह ने थैंज में भी देख लिया था सेच्रेटट इंचल मतलब जिसमें सिंगल मतलब कौन सा वह तो गाल और पाई ऊपए इसमें पहला सिगमा दूसरा पाय इसमें पहला सिगमा दूसरा और दूसरा तीसरा दोनों पाई है दन ओके तो यह हो गया हमारा क्या first degree suffix saturated और unsaturated second degree suffix second degree suffix आता है principal functional group principal functional group पहले तो है है तो कौन सा है और नहीं है तो फिर क्या करना है उसका वो सब हम देखेंगे तो 11th में इतना कुछ है यहीं पे आता है 12th principal functional group तुमें जो identify करना है तो वो हम next class में देखेंगे लेकिन यहाँ जरूरी है क्या जरूरी है functional group आएगा तो वो रहेगा कहाँ पर last में second degree suffix है तो last में रहेगा word root first degree suffix में saturated और unsaturated मतलब alkyne alkyne और alkyne and second degree suffix में आएगा हमारा main functional और से principal functional group done ओके यह हो गया अब आते है आगे जाते है तो first degree prefix so first degree prefix में आता है cyclic compound जिसके आगे हम लिख देंगे cyclo और आता है a cyclic compound मतलब के कोई भी एक chain होगी open होगा हो open इस side भी open इस side भी open इस side भी open ऐसे करके goal नहीं बना हुआ है just like benzene जैसा cyclic structure नहीं done so अगर कोई भी नाम के आगे cyclo word नहीं है मतलब क्या वो open है मतलब वो a cyclic है और a cyclic है done ओके तो हो गया first degree prefix and two degree prefix और second degree prefix so second degree prefix मतलब क्या substituent कौन सा substituent लगा हुआ है वो तो substituents हम देखेंगे जैसे के यह methyl तो methyl एक substituent है जैसे यह हमारी chain है और उसमें suppose chlorine लगा हुआ है तो वो भी एक substituent है फिर methyl लगा हुआ है वो भी एक substituent है तो वो substituent क्या है two degree prefix done तो हमारे पांच हो गए यहां से हमारा नाम बन जाएगा done word root first degree word root में क्या आएगा कितने number of carbons है वो first degree suffix उसमें क्या आएगा saturated और unsaturated hydrocarbon है मतलब alkene, alkene और alkyne then two degree prefix two degree suffix में क्या आएगा हमारा principal functional group वो आएगा then आगे आते है word root के first degree word root के inside भी one है first degree prefix first degree prefix में आएगा cyclic component है और compound है और acyclic compound है हुआ आएगा cyclic होगा तो cyclo word आएगा acyclic होगा तो कुछ आएगा ही निकाल दो done and two degree prefix two degree prefix में आएगा substituent methyl, ethyl, propyl, butyl और say chlorobromo ऐसा कोई functional चोटा वाला functional group चो होगा वो भी आगा तो वो सब क्या है substituent done तो हो गया हमारा UPSC naming के all five parts हो गया सबको ऐसे compress कर तो एक नाम बन गया ओके देखते हैं चलो तो सबसे पहले आते हैं हम अब वर्ट रूट पे तो वर्ट रूट में हमें सबसे पहले decide करनी होती है main chain main chain के लिए भी बहुत सारे rules and regulations है but main chain में main भी क्या है हमें देखना है कि सबसे ज्यादा number of carbon कहा कौन सी line में हम जाएंगे सो सबसे ज्यादा carbon आ जाएंगे तो देखो ये क्या है carbon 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 मतलब one two three four five five carbon है तो five carbon है तो यही main chain हो गए इसमें तो यह main chain हो गए okay चलो लेकिन ऐसा है तो तो ऐसा है तो देखो one two three and four कितने carbon हुए four carbon हुए अगर मैं यहाँ जा रहा हूँ तो four carbon हुए अच्छा ऐसे ग्राहता तो five होते तो ऐसे reverse आँगा तो भी five ही होगे अब यहां से नीचे जाओ तो one two three four तो यहां से नीचे जाओ तो four आ रहा है यहां से नीचे जाओ तो भी four आ रहा है यहां से सीधे जाओ तो five आ रहा है और वहां से सीधे जाओ तो भी five आ रहा है मतलब हमें five वाला लेना है सबसे ज्यादा number of carbon आये वह वाली chain लेनी तो वह हो गई हमारी main chain सर अब आगे से जाए या पिछे से जाए उसके लिए आगे देखते हैं लेकिन सबसे ज्यादा carbon होने चाहिए नीचे जाओगे तो 4 आते हैं यहां से नीचे जाओगे तो भी 4 आएंगे यहां भी सीद्य जाओगे तो 5 carbon तो 5 carbon वाली chain लें देखे हैं इस case में हाँ सो ऐसे case बनेगा हमारा कि यहां से तुम जा रहे हो या वहां से तुम जा रहे हो लेकिन हम main group ही लेंगे सो यही है हमारे syllabus में क्या जो हमारे word root है number of carbon मतर क्या number of carbon तो एक होगा तो myth, दो होगा तो it, तीन होगा तो prop, चार होगा तो but, पांच होगा तो pen, छे होगा तो hex, यहां तर 10th में था, एंग 7 होगा तो hept, 8 होगा तो opt, 9 होगा तो non, and 10 होगा तो deck, इतना ही syllabus में है, दन, तो hex तब तो हम बढ़े गे थे, फिर hept, opt, non, and deck, दन, ओके, अब आते हैं हम primary suffix पे, primary मतलब first degree suffix पे, तो वहां हमने क्या बोला, saturated hydrocarbon, तो हो कौन होगा, alkyne, और unsaturated hydrocarbon, तो हो क्या होगा, alkyne या alkyne, ओके, चार, यह सब पता है, तो fast में जाना है, यह सब तो पता है, saturated hydrocarbon, alkyne, तो alkyne में क्या है, देखो, अब थोड़ा हम simple simple naming कर सकते तो saturated hydrocarbon, alkyne है, तो उसमें single bond होगा, और यहां पे main ध्यान देना है, Ane है, Ene है, या Yne है, तो Ane मतलब alkyne है, Ane और दो carbon है, तो unsaturated hydrocarbon में alkyne और alkyne होगा, तो उसमें क्या होगा, double bond, तो उसमें Ene आ जाएगा, दो double bond हो, तो dye आ जाएगा, तो Ene तो हैई, लेकिन dye-Eन आ दो-दो double bond होगे, तो triple bond होगे, तो alkyne, तो Y and E, लेकिन दो-दो triple bond होगे, तो dye-Y and E, dye-E, done, okay, then double bond, one double bond होगा, ऐसे, और एक triple bond होगा, ऐसे, ऐसा भी होगा, मतलब एक ही main chain में double bond भी है, single bond भी है, और triple bond भी है, तीन हो तीन bond है, एक ही chain में single bond, double bond, तो सिंगल दबल और टिपल तीनों के तीनों है उसमें क्या बनेगा इसका सिंगल का तो एन होता है डबल का एन होता है और टिपल का आइन होता है तो E N E और Y N E यही था तो यहां से E निकल जाएगा क्या निकल जाएगा E E N E का अलकीन का E निकल जाएगा लास्ट वाला वो निकल गया और आजाएगा Y N E तो यह दुनों को मिक्स कर दिया तो इनाइन बोलता है , इसे क्या बोलता है , इनाइन , अलकीन होता है , अलकीन को पकड़ दो //णिक को पकड़ लो //णिक का इनाइन कब ? जब दोनों होतो ृबबल बंव और ृबल बंव हो तो र्चार्च पर द्याख से सब्सक्राइब सक्षब्सक्राइल अब यह आपे उस्टीटिवन कोई नहीं तो वह कुछ आयेगा नहीं फिर फ़ॉस्ट डिग्री प्रिफिक्स भाई साइक्लों दिखनी रहा है, साइक्लों लिखेंगे नहीं उससे पहले सब्स्टिट्यूएंट भी दिखाई नहीं दे रहा है तो भी मत लिखो तो बस ही थे वो पांचो के पांचो चेक करो ऐसे तो नहीं करोगे यहां के तुम्हें पता ही है सर कुछ है नहीं बट यह एक्जेट्ली हमें लगेगा कि यह ऐसा ही होगा लेकिन ऐसा नहीं ही एक्जेट्ली होना चीए पांचो के पांचो तुम्हें एक भी भूल गये ना तो गलत हो जाएक एक मार्ण में तो पूछ रहे है एक डाई लिखना भी भूल गये ना तो भी मार्स कट पूरा मांस कर फिर ऐसा नहीं कि सार आधा मांस भी नहीं दिया नहीं देते हैं डाई लिखना भुल गये तो भी नहीं होगा तो अब आते हैं देखो 1 2 3 4 तो ब्यूट अब आते हैं उसके 1st degree suffix पे तो क्या आता है सारे single bond ही है तो alkane so butane फिर functional group नहीं है कोई बात नहीं साइक्लो ऑसाइक्लिक और ऑसाइक्लिक ऑसाइक्लिक है छोड़ दो उसके पहले substituent कुछ दिखाई नहीं दे रहा है खताम butane का butane ही है next अब देखो यहां पर double bond है double bond है तो एक दो तीन चार मेरा कारबन तो कितने हो गये चार मतला butane तोowe that वहां पर पर कहीं से पी जाओ दो नंबर पर आ रहा है तो कोई बात नहीं चलेगा कहीं से पी जाओ अच्छा तो लेकिन अब मुझे कारना क्या है saturated और unsaturated तो यह क्या है unsaturated अलकीन है so but in but in लेकिन यह in कहां पर है वो भी दिखाना पड़ेगा second पर है और फिर आगे functional group नहीं है छोड़ दो उसके आगे substitute नहीं दिखाई दे रहा है छोड़ दो तो जो बचा वो देखो अब यहां पर देखो one two three four तो यहां भी double bond यहां भी double bond मतलब पहले यहां से गीने तो पहले नंबर पर double bond है और तीसरे नंबर पर double bond one three यहां से जाए तो पहले नंबर पर है और अगीन तीसरे नंबर पर है तो कोई भी side से जाओ दोनों में same ही आ रहा है तो कोई भी side से जाओ same नहीं आएगा तो तो आगी देखते हैं हम आपके so one three आ गया अच्छा डबल अब व्यूट है one two three four व्यूट है तो व्यूट अभी double bond है तो अलकीन डबल bond है तो अलकीन लेकिन दो दो double bond है तो हमने पढ़ा अभी अब यहां पर तुम दाइल लिखना बूल गये न वह मांस काड़ा तो तो दाइल के फंक्ष्णल गूरूप नहीं है और साइक्लिक है तो कुछ लिखने के ज़र्वत नहीं तो अब यह double bond है कहां पर वह भी बताना पड़ेगा तो व्यूट one three डाइल ड़न okay next answer तो देखी रहे हैं हम लेकिन पहले समझ लो okay फिर answer तो है ही यह मैं तुम्हें शेर कर दूंगा तो तुम्हें directly पता चल दाएगा but practice के लिए तुम्हें ऐसे ही देखना पड़ेगा तुम्हें नहीं आता okay one or two two carbon है मतलब मिल गया हमें word root eat अच्छा फिर unsaturated unsaturated triple bond है unsaturated alkyne है आइन है done so eat आइन हो गया अच्छा इथाइन हो गया functional group नहीं है और साइक्लिक है substitute नहीं अब यह कहां पर है इथाइन one पर ही है यहां से किनों के तो भी one पर यहां से किनों के तो भी one पर तो one लिखो या लिखो चलेगा यहां से देखोगे तो भी यह carbon पे ऐगा triple 1 तो One ही हो गया यहां से देखोगे तो यह carbon यह तो लिखो के तो भी सही जिस्ट आइगा दूसरा क्या हो सकता है इएथ 1 आइग में Alright कि अब आते हैं हम सेकेंड्री सभीक सभीक फो स्दीगई सफिक्स टरिया हम जिसमें कोसा एक्जाम्पमं देए है अब सेकंड्री सपिए चैन्डी सफिक्स में क्या है फॉंक्शनल ग्रूप क्या है फॉंक्शनल ग्रूप यह उèmeने आलरेटि टैंड में पड़ लिया था, functional group क्या है, वो ऐसा group है, जो particular hydrocarbon के अंदर अगर joint हो जाए, मत्तब ही hydrogen निकले और functional group add हो जाता है, तो वो add हो जाए, तो पूरे के पूरे compound की physical, chemical characteristics change कर देता, वैसा group है वो, तो वही चीज़ है, definition नहीं पूछेंगे, समझने के लिए ही है, group of atoms that decides the chemical and physical properties of an organic molecule, properties, melting point, boiling point, color, color, यह सब कुछ physical में आएगा, okay, वो और chemical properties, वो alcohol के साथ कैसे react करता है, ketone के साथ कैसे react करता है, aldehyde के साथ, water के साथ, acid कैसे react करता है, यह compound, वो सब किसमें आएगा, chemical properties में, तो ऐसा group, जो organic compound और hydrocarbon के साथ join होके, यह सब change कर दे उसका, वो है functional group, done? okay, so secondary suffix में functional group, तो जो 11 के base पे है, वो हमने यहां लिए है, 12 में तो बहुत ज्यादा है, नहीं 12 है, 12 में 12 functional group है, वो हम next class में लेकिन यह 12 के base पे और 10 में जो हम पढ़े थे, उसके base पे, जैसे के OH है, तो क्या है वो, alcohol, जो 10 में पढ़े थे, हमने पढ़े थे, halogen वाला पढ़ा था, aldehyde पढ़ा था, carboxylic acid पढ़ा था, याद है ना, okay, so alcohol, then NH2 होतो वो क्या है, amine, okay, review 12 में आता है, amine, okay, NH2, C double OH होतो, carboxylic acid, उसमें एक carbon जो जुडा हुआ है, वो double bond से जुडा हुआ है, और दूसरा OH group है, okay, so यह हमारे functional group है, अब आते हैं हम एक आगे, prefix पे तो वो तो cyclic और aus-cyclic था, तो कैसे देखो, cyclic compound, तो IUPAC में आगे cyclo लग जाएगा, और aus-cyclic है, तो कुछ भी नहीं लगेगा, कुछ लगेगा हैं हैं यह से लिख दो, okay, simple, देखो, एक, दो, तीन, चार, पांच, तो वो क्या है, paint और saturated, unsaturated, saturated, कौन सा अलकेन, तो paint in, ख saturated ही है, तो फिर से paint नहीं बना, यह भी paint, यह भी paint, हाँ, ठीक है, functional group नहीं है, छोड़ दिया, आगे cyclic और aus-cyclic, दिख रहा है cyclic, तो यह है cyclo paint और यह है normal paint, इसको ही बोलते है normal paint, n-pain, इसको क्या बोलेंगे, n-pain, इसमें से एक S रिकाल दोके तो बन जाएगा, n-pain, व यह हो गया cyclic, यह हो गया cyclic, done, second degree प्याल जाते है, second degree prefix, तो वो क्या है, substituent, तो substituent में क्या लगेगा, भाई, halogen group लग सकते है, methyl, alkyl group लग सकता है, तो वही है, देखो alkyl group, तो CH4 था, उसमें से एक H निकाल दिया, तो बना क्या CH3, एक यहाँ पर डंडी खाली है, क्यों क्यों कि अभी इसकी tetra-valency carbon की complete हुई, नहीं है, तो यह हो गया हमारा methyl, done, so अब यह जो हमारा methyl था, तो यह A and E को निकाल के हम लिख देते हैं, क्या, YL, alkyl का YL, तो methyl, done, okay, वैसे ही, देखो, यह इथेन है, उसमें से एक H निकाल दिया, तो CH3, CH2 को, और CH2, CH2 को क्या बो आइ, done, okay, तो वैसे propyl, butyl, pentyl, सब आएगा, एक H निकाल होगे, तो alkyl बन जाएगा, वो तो अभी हमने देखा, फली देखा था alkyl halide, alkyl halide देखा ना हमने, तो क्या, alkyl मतलब क्या, यह catch निकाल दिया, एक जगा खाली है, यह खाली है, यह खाली है, तो यहां बजाके प्लोरो, आयोडो, वो हम लगाएंगे कहां पर second degree prefix, done, chlorobromo, फ्लोरो, आयोडो, और alkyl group हो, तो alkyl group लगाएंगे, मतलब methyl, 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 propyl, butyl, that's it, okay, done, समझ के आगे हैं, एक और आता है, वो है alkoxy group, कौन सा, alky, oxy, alky, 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 alky और यह O है, और O के बाद जो हमारा है, वो oxy group है, तो मतलब क्या, अगर methyl है, तो उसको हम पढ़ेंगे methoxy, यह methyl, CH3 मतलब methyl, तो उसको हम OCH3 को क्या पढ़ेंगे, methoxy, अभी OCH3 के आगे जो होगा, अभी example लेंगे, OCH3 के आगे भी CH3 है, ऐसा समझो, OCH3 के आगे क्या है, CH CH3, तो उसे हम क्या पढ़ेंगे, इसको तो पढ़ते है, methoxy, तो methoxy और आगे एक carbon है, तो methoxy methane, ऐसे पढ़ेंगे, आगे अगर CH2, CH3 हो, तो हम पढ़ेंगे, methoxy ethane, दो carbon है, इसको, done, ओके, तो उसको पढ़ते है, हम methoxy, done, तो जैसे कि यह क्या आया, हमारा C2H5 आया, तो उसको पढ़ेंगे, eth and oxy, so ethoxy, done, propoxy, like that, prop and oxy, done, तो इतने ही, अभी हमारे, 11th के बेस पे हमारे यही है, alky, okay, alkyl group होंगे, substituent के तोर पे, halogen group होगा, और alkoxy group, done, और जो functional group जो आ रहे हैं, वो तो 12th में, मतलब 12th के बेस पे आएंगे, okay, functional group, जो last में, second degree, suffix में आते हैं, वो, okay, चलो, so, अग, selection of main chain and numbering, उसके लिए ये छोटा सा rule है, क्या, सबसे पहले कुमें देखना है, number of carbon सबसे ज्यादा होगो, लेकिन अगर तुमने दो line, दो root, select की, दोनो root में, same number of carbon है, तो क्या करो, मतलब तुमने एक main line लेका, अब यहाँ से नीचे भी थीक होच, तो यहाँ से तुम नीचे गए, इसी दे गए तो भी 6 carbon, नीचे गए तो भी 6 carbon, अब क्या करे, अब कौन सा, लेका, जो ज्यादा हो वो लेते थे, लेकिन दोनों same आगे, तो क्या करे, तो तुमने लेना है number of substituent, कितने number of substituent है, और वो कहा लगे होगे, वो देखेंगे अभी एक लागे, लेकिन तब तुमने देखना है, number of substituent कहा लगा होगा, छोटे number पे लगा होग 1 पे, 2 पे, 3 पे, वैसे, अभी हम देखेंगे, सर यह रास्ते पे गए, तो भी 2 पे लगा हुआ है, यह रास्ते पे गए, तो भी 2 पे लगा हुआ है, अब फिर से same हो गया, number of carbon भी same हो गया, number of substituent भी same हो गया, तो आगे जाएंगे हम lowest set of localants, ओके, lowest set of localants और locals भी बोलते है यह क्या है, आगे देखते हैं, कि वो कौन से number पे है, say 1 और 3 पे है, और say 1 पर है, यहां से जाएंगे, तो 2 पर है, वो देखना है हमें, कई जगा पे, वो जो आएगा तब में बताता हम, क्या गलती होती है, तो भी नहीं करनी है, तुम्हें, and lastly हम देखते है, alphabetical order, सब कौन पहले आता है, वो chain level, done, ओके, छुटा सा rule है, अभी उसका example देखेंगे तो, हाँ सर, यह तो अभी easy है, ऐसा लगेगा, देखो, उपर लिखा हुआ ही है, वोई चीज़ फिर से लिखी हुई है, number of carbon, number of substituent, lowest set of locants, and alphabetical order, तो वो चीज़ यहां पर लिखी हुई है, नीचे जाता है, one, two, three, four, four आये, तो यह four वाला तो गया, जिद गया, पांच वाला, यह पांच है, अच्छा, यहां से जाता है, one, two, three, four, five, यहां से भी five आये, one, two, three, four, four वाला तो गया, पांच वाला आ गया, number of carbon, same हो गया, done, number of carbon fix हो गया, यह सीधा यहां से जाएंगे यह सीधा वहां से आएंगे, that's it, नीचे जाने की बात मन करना, चुकि वहां पे number of carbon कम है, चारे है, सीधी line में 5 है, done, okay, अब आगे देखो, तो यह हम सीधे गए, अब तुम यहां से सीधे जाओगे, तो यह मिथायल ग्रूप जो सब्स्ट्रिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् पूरा नाम हो गया, पांच carbon, तो वर्ट रूट आगया, pent, then first degree suffix, सारे के सारे सिंगल बॉंड, alkyne है, तो pent, in, then, आगे, two degree suffix, functional, main, principal functional group, है ही नहीं, छोड़ दो, then, आगे, acyclic और cyclic, sir, open ही है, acyclic, तो छोड़ दो cyclo, लिखना, ठीक है, और आगे, substitute, हाँ, कौन है, है methyl, methyl, alkyl, alkoxy, and halogen, इतने ही, पहले है, starting case में, done, so, वो हो गये, तुमारे, methyl, तो methyl कहां करे, three methyl, pentane, kutam, simple, yes, okay, चलो, तो आया है, अब बहुत सारे, अब देखो, इसका naming, देखो, one, two, naming कैसे करें, यह answer के साथ है, लेकिन तुम answer नहीं पता है, stay to, देखो, one, पहले यह carbon ले लिया, तो one, two, three, four, five, five, six, यहां से गये, तो one, two, three, four, five, यहां से भी पाँच है, कही नीचे जाओ, one, two, three, four, five, जहर, नीचे भी पाँच है, नीचे जाओगे तो भी 5 है 1, 2, 3 वो तो गया, वो रूट ही गया 1, 2, 3, 4, 5 ये रूट में उपर जाओँ तो है 5 वापस तो कितने कितने रूट हो गया एक तो इस साइड वाला 5 फिर इस साइड वाला 5 फिर यहां से जाएंगे उपर वो भी 5 है और यहां से जाएंगे नीचे वो भी 5 है और यहां से भी नीचे जा सकते है 1, 2, 3, 4, 5 वो भी 5 है, 5 रूट होगे ओके, एक, दो, फिर यहां से उपर 3, फिर यहां से नीचे 4 और यहां से भी नीचे 5, 5 रूट होगे 5 में से हमने एक ही सिलेक करना है दन चलो कैसे सिलेक करते हैं तो यह तो पांच-पांच सब में अभी मैक्जिमम कारबन देखने हैं तो सर पांच हो रूट में पांच-पांच ही कारबन है तो अब आ गया हो वो जो हमने सिक्वंस देखा उसमें आ गया हो ओके तो उसमें हम सिक्वंस देखे तो देखो यह जो तीन नमपर पे जुडा हुआ है यहां से देखो कि तो directly बनों गए इसलिए तो यहां से जाऊँगे तो शार एक मिठायल गृूंप है दो नंबर पे ओर एक मिठाया गृूत है ना स्थ्नीelों कि एल नवर यहां से तक तो यहां से फिकनल के जंब समज झाहिए ना भी हना मने सबस्टलिटूट तो अभी अगर हमने यह ले लिया देखो वन टू थ्री फोर फाइश यह पूरा ले लिया तो यह गुरूप कहां कोई बन रहा है यह पूरा गुरूप यह एक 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 ऐसे मतलब जसलाइक वाई बन रहा है यहां से एक बंडी उपर और नीचे समझ में आया है तो हमें तो मैक कार्बन टो पांच भी गवर कि यहां से जा रहे।ो कहां कहां आroeहल समझ में आगया को को स्मझ में लुब है यहां से वोग्रूब है वो ना अल्कायल है ना है कौन सा सवस्टिटुइट यह डन, वो रास्ता गलब, वैसे ही यहां से मैं अगर नीचे जाँ te一द तर यह पू Ini तो फिर यह गुरूप कॉन सा है यह यह कि यहाँ से न तौन से जाएं तो यह बन जाएगा हमारा मिथाइल और यह बन जाएगा हमारा इथाइल तो वो ले सकते हैं यह रूट ले सकते हैं कौन सा वन टू थ्री फोर एंड फाइव तो यहां पर मिथाइल आ जाएगा और यहां पर इथाइल आ जाएगा ड़न वो ले सकते हैं तो अब टोटल हमारे है तुम किसी भी तरह से naming करो दो में तो से मीं होग कैसे यहां से यहां से बिसकते हैं तो यह 6 स्थ मेरे ऊरानू बॉघत तो set of locants क्या हो गए, two and three, अगर मैं यहां से जा रहा हूं, इस side से, तो देखो, one, two, three, four, five, तो three number पे आया, इथाय, और four number पे आया, मिथाय, तो three or four, done, अगर मैं, जो मैंने तुम्हें बताया, उस पे जाऊ, one, two, three, four and five, done, इस पे गर, यही है एक रास्ता बाखी, two हमने देख लिये, okay, so, अब देखो, कहां-कहां पे है, three पे हैं, और, four पे हैं, done, okay, three रास्ते, बच्चे, दो तो निकल गए, यह तीन रास्ते के three locants हमने लिख लिए, done, एक यह ऐ वाला रास्ता, एक यह वाला रास्ता, और यहां से जो उपर जा रहा है वह यहां से उपर जा रहा है वह तो लेई नहीं सकते हैं तो यहां पर गलती होते हैं बहुत जगा इंचर से बताते हैं कि यह दूनों नंबर का सम कर दो तो यह 2 और 3 आया तो 2 प्लस 3 5 3 प्लस 4 7 3 प्लस 4 7 ओके और जिसका सम कम हो वह रास्ता चूज कर यह गलत नहीं है बट हमेशा सही भी नहीं यह हमेशा सही भी नहीं है most probable case में सही हो जाएगा लेकिन ऐसे exceptions भी है जिसमें यह method गलत हो जाते हैं तो फिर क्या करना है तुम्हें पहला नंबर ही देख लेना पहला नंबर अगर सबसे कम हो वह ही चूज कर दो यहां पर पहला नंबर क्या है दो यहां पर तीन यहां पर तीन दो नंबर सबसे चोट क्या है चूज यह method से भी वही आया देखो कम सम उसका ही आया रहा है जो सम है उसकी कम value कहां आई थी वहीं पर आई थी लेकिन वो हर बार true नहीं होगा ओके तो इसलिए बूल रहा हूं कि वह plus करने बैटो ही मत पहला नंबर तुमारा लोकंट में पहला जो नंबर आ रहा है हो क्या है सैंद करें सबसे चूटा नंबर यो अkteो यह घल्पी ना होपय बस यह वालम हम हमें 50 कलें कर ले हैं और यह से प्लिका ने लिए कि निएlen 10iven भी इस रास्ते से उपर गए वो भी 3-4 बना, तो वो तो है नहीं, ओके, तो खतम, ओके, अग हमारा this is the correct, तो this is correct मतब दो नंबर पर ये कौन है बाई, ये है हमारा मिथाइल, ये कौन है हमारा, मिथाइल, तो अग मिथाइल को पहले कली भी बताया था, मिथाइल को पहले रखे, ये हमारा मिथाइल को पहले रखे, यहां पर तुम्हें दो, तीन, चार, पांच नंबर देखना ही नहीं है, सब्स्टिट्यूएंट में तुम्हें अल्फाबेटिकल ओडर देखना है, तो अल्फाबेटिकल ओडर में E पहले आता है, या M पहले आता है, E पहले आता है, त पर M आता है तो M लिखे के बहले ही नंबर यहां पर 2 और यहां पर 3 और यहां पर 2 और कोई मतलब नहीं है ड़न ओके तो 3 पहले हमें लिखना है जो लिख दो ETHYL कहां पर है वह 3 नंबर पर 3 ETHYL मिथाइल कहां पर है दो नंबर पर 2 ETHYL ओपन ही है और साइक लिख है तो वह कुछ लिखना नहीं है तो substitute लिख लिया 3 ETHYL 2 ETHYL PENT और सारे के सारे Saturated है तो AEM यह बने गया हमारा पूरा ओके समझ में आ गया अब फटा फट देखे तो आब यह पहला हमने समझ लिए अब फटा फट देखते हैं तो देको सेकेंड वाला एक दो तीन चार पांच छे ये चेंदे हम तो दो और चार पर है ठीक है अगर यहां से ले तो वन टू थ्री थ्री फॉर फाइव सिक्स तो यहां से ले तो थ्री और फाइव पर है करने के जरुलत नहीं है दू नंबर वाला चूस करें तो अब क्या है को तो अब साइक्ला हकून का पर है सो तू-पर है फोर है तो फोर डाय मिथायल फिर कितने कार मैंने छे तो हैक्स और एक भी अंसेचुरेटेट डबल बॉंटर पर बॉंट दिख नहीं रहा है तो अलके तो तो फोर डाय मिथायल हैक्स रही है सिंपल नैक्स है हमारा यह वही है नेक्स है हमारा यह वाला है तो देखो क्या है यहां से में आगर जाओ तो 1,2,3,5,6,7 सो 2 पर मेरे दो मिथायल है तो 2 2 लिखना पड़़ा दू बार वहे तो दू बार लिखना पड़़ा 2 पर उपर बी है और नीचे भी है और फिर 5 पर भी बीठाए लिए तो 5 तो एक नमबर लिख लिए 2 to 5 और यहां से जाते हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो आता है 3 पर 6 पर 2 है तो 6 6 अगें प्लस करने मत बैठो प्लस करने मत बैठो तो भी आंसर यही आएगा बर हमेशा नहीं आएगा वह चीज मैंने बताईगे याद रखना चोटा नमबर से लेक कर लो यह 2 है तो यह सही रास्ता है क्या है मेरे पास यहां पर है मेरे पास क्या तीन तीन मिठाइल लिए तो क्या लिखेंगे ट्राइमिठाइल है 7 है तो है और सारे के सारे सिंगल बॉंडी है तो अलकेन है तो 225 प्राइम निचाइल है एक ही है अगें तुम दूसरे सर हो सकता है तो जाओ यहां से भी 6 है सर अब देखो कोई ग्रूप बन रहा है क्या यह ग्रूप देखो एक मतलब यहां एक कार्बन यहां दूसरा कार्बन तो वह बन रहा है नहीं बन रहा है कौन सा रास्ता बन रहा है यह वाला 1 2 3 4 5 6 तो यहां भी एक कार्बन है यहां भी एक कार्बन है मतलब क तो तो है यहां पर भी 6 कार्बन है इथैल ग्रूप है कोई बात नहीं रखते है इसको एक रास्ता यह वाला है एक रास्ता यह उपर जा रहा है वह है दो रास्ते और तीसरा रास्ता यहां से गाइसे है 1, 2, 3, 4 और यह 5 और यह 6 चल यहां पीछ यह carbon है ठीक है उसको भी रखो कोई बात ने ओके अब set of lookants लिख लेते हैं दो रास्ते के तो हमने लिखे हुए है यहां से जाएंगे तो third number पे एक और दो carbon मतलब methyl group है ठीक है third number आगया third number और fourth number पे methyl group है आगया done अब यह दूसरा रास्ता सीधा वाला okay so 1,2,3,4,5 और 6 सीधा वाला रास्ता so sir three number पे है अच्छा फिर four number पे इकला है अच्छा ठीक done okay next हमने जो यह तीसरा select किया है वो one two sir three number पे है then four number पे है done sir सारे सेम आये तो सबके answer भी सेम आयेंगे सबके answer भी सेम आयेंगे done okay तो सबके answer सेम आ रहे हैं तो तुम यहां से करो या वहां से करो same answer आन्सर आने मारे है done okay same answer आएगा लेकिन यह तो हमने से functional group के बारे में बारती है okay three four three four three four the set of locans की बारती है लेकिन substitute की भी तो बात करनी है okay तो यहां पर यह रूट से जाए तो three number पर क्या आता है eat और यहां पर आता है meet और यहां से जाए last alphabetical order पर जाएंगे तो आफ़ाबेटिकल order पर जाएंगे तो हमें पता है eat पहले आता है मित पहले लेकिन इत को पहले लिखने के लिए यह वाला भी इत आता है और इत नहीं है एक ही है तो यह वाला ही है तो वह एला ही यहां पर तीन है यहां पर चार है यहां पर भी चार है अलफाबेटिकल order जब तुम देखोगे तो यहां देखो यह थोड़ा अलग है सब कुछ सेम आ गया 343434 number of carbon chain हमने देख लिया फिर substituents की बात कर ली लोकंट की भी बात कर ली और हम अब आलफाबेटिकल अंदर मीष थीच menor बिदेख सहग में अब पर तो यहां पर पहले है ऑं यहांपर तो यहां-पर नान बन गया है ट् neighbour ईथाई-फॉर ना मिधाय है हैं अब जो हमारा अलकाइल ग्रूप है तो वो तो हमने अलकेन में से बनाया वो अलकेन कहां से बनाया अलकेन में से बनाया लेकिन और अलकेन में से बन सकता है और अलकाइल में से बन सकता है तो कैसे बन इतICO है यहां से एक एच निकाल तो बन जाएगा डावलखनाल। किल बताया था याद करो इधिन के केस में से उसमें से यह से यह निकाल दिया था विनाय। यादाया या फिर वो बुकाईड पंकाईड बताया था वो क्या था वीनाइल मतलब डबल बॉन को तोड़ो तो दो हमारी वैलेंसी खुल जाए एक मैं हो फंक्टन गुपाईड दूसरा तो है एच है ऑके दूसरा क्यों है क्यों कि अब वो अलकिन में से अलकेन बनी जाए इ कि अ इन और यही निकालके लगा दिनाय वाय-इन वैसे ही अलकाईड है उसमें से भी एच निकाल दो तो क्या परनेगा अलकी नाइल के और यह अलकले प्रोनामसेशन सही करना अलकीन and आयल अलकाइल गूरू है तो अलकीन आयल अलकाइल and अलकाइल अलकाइन तो अलकाइन आयल डटन अलकेन अलकीन काइन और ये है काइल डटन और व में तो देखो जाएए जैसे कि Alkyl है तो यह हमारा इथीन है double bond वाला CH2 CH2 एक हैस्ट यहां से निकाल दिया यह बन गया इथिनायल जिसको यह हम विनायल बोलते हैं इथिनायल का यह नाम क्या हम लेते हैं विनायल okay मतलब यहां पर तुमने डाल दिया chlorine तो विनायल chloride ब्रोमिन तो विनायल ब्रोमिन वही देखा ना हमने लोल की इसमें तो ये ने हमारा इथिनायल वैसे ही हमारे पास अलकाइन है क्या है तो अलकाइन है ये निकाल दिया तो फिर डाइरेक्टी क्या बनेगा वाई एल लगा दिया है तो इथाइनायल ये एक डंडी ओपन रहे गिया जहां एड होगी जैसे CH3 में एक ओपन रहता था टेट्रावेलेंसी बाखी रहती थी CH3 में मिथाईल में तो वैसे ही यहां पर भी एक बाखी रह को सकते हैं о को सो नेक्स्ट हमएरा जाता है और ही बेंजीन सेव डिट्टो एक हैंस निकाल तो C6H6 बेंजीन का फॉर्मिला है यह सब जगे यह कारबन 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 शे कारबन लगे हो है और वो शे कारबन के साथ यह है hydrogen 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 तो अब बस यही जो मोटा मोटा था हुआ हमने समझा अब जो कॉमन नेम है उसमें भी थोड़े बहुत नेम जाते हैं तो उसके लिए भी ट्रिक्स है तो वह जो जो कॉमन ट्रिक है कॉमन नेम में वह बता और जो सबसे पहरें अलकेन में सीधा सिधा अगर लिखा हुआ है सिधा सिधा कोई चेंज ने कुछ भी नहीं तो उसको नॉर्मल अलकेन भी बहुत नार्मल है भई कोई चेंज उटा पटक नहीं किये नॉर्मल तो सपोज यह वन टू टू थी फोर है और क्या है व्यूट आ गया तो ब्यूटेन को ही नॉर्मल ब्यूटेन बोलते है नॉर्मल ब्यूटेन अब यह नॉर्मल ब्यूटेन में से नॉर्मल ब्यूटेन में से एक निक़लए तो थो ब्यूटेन को ही क्या ओजैए खराकू जी मीकाले एक निकाल है नॉर्मल ब्यूटेन को ही क्या बहुत WILL ुच ऑख की लाइटर चुछ यह हमारा उब्यूतेन एक है निकाल दिया तो यहां से अब ध्यान से H कहां से निकालते हो वह भी बैटर करता है यह CH3 है तो इसकी ट्रावलेंसी अभी कम्प्रीटेड है क्यों यह 3H है और 1 कार्बन है ट्रावलेंसी कम्प्रीट है यहां से मैं एक H निकालो तो सब्सक्राइब इसकी एक वैलेंसी बाकी रहे वही है यहां पे N-buty normal butyl बाकी रही हो लेकिन अगर मैंने यहां से निकाला सब्सक्राइब तो वहां से हैच निकाल दिया तो अब एक दो तो कार्बन के साब जुड़े हुए है और दो हैड्रोजन है उसमें से हैच निकाल दिया तो एक ही हैच बचा एक बचा और एक खाली है टेट्रावलेंसी पर इसमें एक खाली है अभी यह एक खाली हो गया तो इसको बोलते हैं हम सेकेंडरी ब्यूटार क्यों से कियो सेकेंडरी कल भी तो देखा था दो कार्बन से जुड़ा हुआ है यहां जो भी तुम जोड़ोगे वह जो भी जोड़ो ठीक है लेकिन वह जो ओपन वाला से यूड़ा हुआ है जूड़ा होसिते कार्बन से जूड़ा होगा थू थू this motor जूड़ा होगा टू कि लिखा हुआ है तो कल भी बताएए था ISO वर्ट जो हमारे में ऑडर है में चेन है उसमें सेकेंड लास्ट में आ जाता है सेकेंड लास्ट में अगर तुम्हारा अट हो सेकंड लास्ट में ऊके जैसे 12345 है तो यह 4 नंबर पर एड हो तो वह ISO बोला जाएगा या तो फिर यहां से देखे तो 1,2,3,4,5 है यह 4 नमबर पे वो कहा जाए कैसे उसको सिर्फ तुम मान लो कि y लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है ऐसा y बन जाए तो वो है iso y बन जाए तो वो क्या है iso y बन जाए तो iso है तो देखो 1,2,3,4 तो यह तो pentane के लिए है लेगिन pentane के लिए देखो directly 1,2,3,4,5 तो यह क्या बन गया है iso pentane आई-so pentane मतलब क्या है तो पहले ने direct इन लिखा आई-so-butane बताता हूं फिर pentane जाता है यह हमने बना दिया y क्या बनाया यह y बनाया यह y मतलब क्या यह y मतलब यह carbon है यह carbon है यह carbon है यह carbon है और यह carbon है डन तो यह मेरा बना है क्या iso-butane न चार carbon है डन अब तुम यहां से सेरे यहां से जाओ यह नंबर लाइन करो 123 कि यहां ऐसे उपर 12 और यह यहां से जाओ तो 12 और यहां से आएगा कहीं से भी जाओ second number पर ही आएगा तो वो है हमारा ISO अंडर्स्टों यस तो इससे बताओं क्या ये हमारा वाई बनाया हमें तो ये ये कार्बन है ये कार्बन है ये कार्बन है और ये कार्बन है तो इसमें मैं अलग-अलग नमबरिंग कर रहा हूं जैसे कि यह one है यह two है यह three है तो वो जो कारबन है वो second number पर आ गया वो जो substituent group है वो second number पर ठीक है लेकिन सर मैं दूसरी chain लेता हूं यहां से जा रहा हूं ठीक है one two three फिर से second number पर आया ओके और एक possibility suppose यहां से जाए तो one यह two और यहां चला जाता हूंगे three तो यह वाला जो कारबन है वो भी second number पर आया है और से one two three तो यह वाला है वो भी second number पर आया कौहीं से भी जाओ second number पर ही आएगा इंचर तो क्या हो गया है वो आई जो ब्यूटेन नहीं हो सकता है आई जो प्रोपेन कैसे कोगा नंबर पर लगा होगे तुम दो नंबर पर लगा होगे एक लू ती क्या लगाया कहां कुछ लगा यहीं तो यह तो यह तो हमारा क्या बना आई-सो ब्यू-तेन अभात वह दूस्रा कुछ पूछ ले तो यह मेरा क्या है आइसोग्हुटेम सरकल है आईसोपेंटएन क्यूछ पूछ लिए कभी एग जगह पर एक और ए अधर भी क्या ख क्या और है क्या और 만들어ई क्या चैह कर दिया के बन cash हं युक्र क्या इसे बनगए यह तो की थे दो को дв एक इसे कर टेके यह सेकंड लाइस्ट पैड़ा जाए यहां पर और सी बगागी यह क्या मिन गया आईसो है क्या यह तो बनाना ही है दन वो स्टार्ट होता है व्यूटेंज क्योंकि व्यूटेंज चार कार्बन तो आएगे तो आईसो पेंटेन यह समझ में आ गया है अब मुझे बोला है आईसोपेंटेन बनाओ तो यह तो मेरा आईसोब्यूतेन था डण एक,दो,तीन,शार चार कार्बन मस्तलब ब्यूतेन लेकि अटुरूतैन था की करड़ा लुक्ति हramच प्लिटाएज्ट देखते हैं और यह हमारा तो वह कैसे था ₽ किसे तो cand exchange यहां भी स्श्टी जोडना, So यह बन गया हमारा Isobutyl कि Isobutyl था यहां से हमने Isobutyl भी है लिए Isobutyl तो लिए जो कार्बन कुंसा हो गया एक दो तीन कार्बन से जूड़ा हुआ लेकि वो कार्बन तीन से जूड़ा हुआ जो ओपन वाला है ओपन वाला कुंसा है तो एक यहां पर जो भी 귀ichtig methyl group add हुवा लेकिन कि एक ह ह वीच में कैसे बना डेता हूं इसको भुल जाओ चाहिए औहीच में वह एच भी निकाल दिया तो एक वैलेंसी और खुल गई एक वैलेंसी खुल गई तो यह रही तो वही वैलेंसी है देखो CS3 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 carbon और खुली वैलेंसी तो वह गया तर्शरी butyl क्यूं एक दो तीन चार चार है तो butyl और खुले हुआ है तो इसलिए तो butyl done पक्का तर्शरी butyl समझ में आएगा तर्शरी butyl मतलब क्या तर्शरी क्यूं बोला तीन carbon से जूड़ा हुआ है यह carbon एक दो तीन कौनसा carbon तीन carbon से जूड़ा है जो open है वह तीन carbon से जूड़ा हुआ है उसको नहीं देखना है जो open वाला carbon हो उसको देखना है कि वह कितने carbon से जूड़ा है दन तो यह हो गया तर्शरी butyl understood this और एक आतर है पेंटेन नहीं सोरी नियो और क्या आता है नियो तो नियो मतलब क्या प्लस बनेगा जब तुमारा आइसो है तो वह ही बनेगा वैसे नियो में क्या बनेगा प्लस अभी प्लस बना एक दो तीन चार पांक पांस तो होगे तो यह पांस हो गए एक दो तीन चार पांस एक दो तीन चार पांस हो गए वैलेंसी भी किन लो देखो कार्बन की तो चार हो नीच सब जबें मिथा निथा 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 अभी इसका भी तुम देखना चाहो यहां पर ओपन वाला है यह कितने से जुड़ा हुआ है तो छोड़ो फिर दो के साथ जुड़ा हुआ होता है तो हम बोलते सेकेंडरी तीन के साथ जुड़ा हुआ होता हम बोलते टरशरी विर तो अब ने देखे उसके अप्सक्राइब है आइसो पेंटेंटेंग रजा हमने पूला है इसम्तलि।ार्ब मतलब य बनाना गया तो इसो ब्यूतेंग बना है वहीं पर दंडी और आके लगा तो प्रेंटेंग तो यह हमारा देखो यहां। यह हमारा ऐसे y बन गया बस अब यहां पर pentem है तो एक और जूड़ कि यहां जोड़ दो चलेगा कही पर भी जूड़ हो दन देन नियो हैक्जेन नियो मत्तर प्लस बनाना है pentem तो बनी जाएगा थे प्लस बना ज़री प्लस बना निये सब्सक्राइब अब पैंटेन 5 है, हेक्स पे 6 होते हैं और यह जूर तो और तो साथ होते हैं और आगी बढ़ा है नियो है ड़न तर्शरी पैंटाइल सबसे पहले तो पैंट बनाओ पैंटेन बनाओ अभी पैंटेन बनाओगे फिर पैंटेन बनाने के लिए एक आच निकालना है पैंटेन में 5 कार्बन होते हैंकि लेकिं टर्शरी मतलग जो ओपनवाला है वह कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है तो carbon ये open वाला, ये carbon और ये open end जहां से H निकाला है वो, तो 3 carbon से जुड़ा हुआ है, तो ये 1, 2, 3, तो ये 1, 2, 3, तो ये हो गया CH3, ये हो गया CH3, ये भी हो गया CH3, tertiary pentile, तो 1, 2, 3, 4, ये तो हमने क्या बनाया, 4 बनाया, हमें तो कितने बनाना है, 5, हमें कितने बनाना है, 5, तो directly 5 करतो हो, यहां से, देख, ये, 1, 2, 3, 4, ये 5, जहां से H निकाला था, वहां पर क्या है, एक ग्रूप और जोड़ दिया है, मतलब जो open हो, वो 3 carbon से जुड़ा होना चाहिए, वही तो हमारी requirement है, तो अभी मैंने जो draw किया था, वो क्या था, ये जो open ऐसा draw किया था, ये, और यहां पे CH3 था, ये जो open है, वो 3 carbon से जुड़ा होना चाहिए, एक, लो, तीन, जुड़ा हुआ है, लेकिन सार, ये तो कितने हुआ है, एक, दो, तीन, चाहिए, लेकिन हमें तो tertiary penta ही बोला है, तो 5 carbon होने चाहिए, तो यहां जोड़ दो, यहां जोड़ दो, यहां जोड़ना हो, वहां CH3 जोड़ो, लेकिन जहां CH3 जोड़ोगे, वहां से एक H निकालना, एच निकालने के बिना ही CH3 जोड़ोगे, तो valency complete, valency overloaded हो जाएगे, जैसे के यहां CH3 दिखा था, अब यही CH3 के बाजूबर में CH3 लिखू, वहां से H निकालना पड़ेगा, तो यह CH2 फिर CH3, अगर यहा अगर में CH3 लिखता, दिखो यह एक, यह दो, और H3, दो और तीन तो पाँच हो गए, understood, okay, so next is neo, sorry not neo, neo के यह neo लिखेंगे, n लिखा है मतला नॉर्मल, तो नॉर्मल प्रोपाईल, नॉर्मल मतला पहले तो नॉर्मल लिखो पेंटेन, sorry not pentane, प्रोपाईल है तो प्रोपें तो तीन कार्बन मतला, तो लिख दिया, CS3, CH2, CS3, लिख दिया, अब बोला है, normal, normal, प्रोपें, तो भगी यह प्रोपें को ही normal प्रोपें बोलते हैं, ठीक है, बोले नहीं, प्रोपें नहीं, प्रोपाईलर, तो अगें, समझो बहले क्या करना है, अंसर तुम्हारा गलत आया होगा तो भी तुम सही कर सकते हो अगर समझे हो रहesten सेकंडेरी प्रोपा Colin मतलब क्या जो तुम्हारा ओपन वाला कार्वन है वा सेकंडेरी है मतलब दूसरे हो कार्वन से जोड़ा हुआ होना चाहिए तो तुम तुमारा आंसर जो भी लेके आए उसमें देखो, जो कार्बन से जुड़ा हुआ है, हाँ है, प्रोपाइल है, हाँ है, प्रोपाइल के लिए फॉर्मिला भी देख लो, तुमारा प्रोपाइल के लिए फॉर्मिला भी देख लो, तुमारा प्रोपाइल का फॉर्मि तो गतने होंगे 7 डटन तो ऐसे ही सेकेंडरी प्रोपाइल तो यह जो ओपन है वो तो कार्बन से जुड़ा होगा है तो सेकेंडरी होगे प्रोपाइल है क्या गिल्लोग तीन कार्बन एक दो तीन हां सेवन हैड्रोजन तो यह हो गया सेकंडरी प्रोपाइल ना बोलते और सिर्फ प्रोपाइल बोलते तो तुम यहां से भी हटा सकते हो तो फिर क्या लिकोगे CH3 CH2 CH2 और अब जो भी हमने पढ़ा उसके वेज पर थोड़े जो है वह देख लेते हैं थोड़ा ही बाती है तो अब हमने सेचुरेटेट कंपाउंड की बात की अब अनसेचुरेटेटेट मतलब अब भी हमने समझा ना अलकीन का अलकीन में इसे ही काल दिया तो अलकाईनाइल डन वो देखना है चालो जो हमारा ऑडर था वही ऑडर है थोड़ा शार चेंज है क्या maximum number of carbon with multiple bond maximum number तो carbon तो में अब क्या देखना है multiple bond आना चाहिए तुम ऐसी carbon line select नहीं कर सकते, double bond है लेकिन तुमने वो line ही select नहीं की जिसमें double bond आया, वो ऐसा नहीं कर सकते, जो line तुम main line choose करो, main order choose करो, उसमें वो multiple bond जो भी हो double bond, triple bond वो include हो जाना चाहिए, फिर तुम्हारा एक रास्ता ऐसे भी जाता है, और उस रास्ते में double bond है, और तुमने यह रास्ता choose किया है, तुम फिर double bond का आया ही नहीं, वैसा नहीं कर सकते, double bond वाला ही रास्ता choose करना पड़ done, बस उतना ही change है, देखो, so CH3, CH double bond, CH2, double bond आ गया है, तो सबसे पहले हैं हमारा तीन कार्बन, वो ही हमारा main पांच पार्ट याद रखो, word root, तीन कार्बन प्रॉप, अच्छा, फिर saturated unsaturated, double bond unsaturated, alkene, okay, so हम चले गए क्या, प्रोपीन, okay, कहां पर है double bond, यहां से जाएंगे तो 2 पर है और यहां से जाएंगे तो 1 पर है, तो 1 वाला दे दो, so 1, तो प्रोप 1 E, simple, then next, तो 1, 2, 3, 4, तो mute है, फिर saturated unsaturated, double bond unsaturated है, अच्छा, कहां पर है, 1 पर है, यहां से जाओगे तो 3 पर है, तो 1 वाला देंगे, so mute, 1 E, done, okay, next, 1, 2, 3, 4, 5, 5, दूसरे यहां से भी 5 और यहां जाओगे तो 1, 2, 3, 4, 5, same ही, सब जगे 5 ही, तो कोई भी चूज कर लो, same ही आज़ा आन्चा आने आए, क्योंकि यह 5 में भी methyl गूप आ रहा है, यह 5 में भी methyl गूप आ रहा है, और यह 5 में भी यहां पर methyl गूप आ रहा है, ऐसे, ऐसे, और सबसे पहले तो इस रास्ते से जा रहे हैं, so 1, 2, 3, 4, 5, तो हमारा कहां कहां आया, sir, 4 नमबर पे है हमारा methyl गूप, done, ओके, यहां से जाओ, 4 नमबर पे methyl गूप है, और double bond कहां पर है, यह है methyl गूप, और double bond कहां पर है, कौन से नमबर पर है, दो नमबर पे, दो नमबर पे double bond है, अब इस साइड सा आता है, इस साइड सा आएंगे तो one, two, three, four, five, sir, दो नमबर पर है methyl group और three number पर है double bond, then, एक, दो, तीन number पर है double bond, और तीसरा रास्ता हमारा, कौन सा, one, two, three, four, five, ये four तक और ये वाला five, तो इसमें क्या होगा, sir, दो नमबर पर double bond है, और four number पर है हमारा क्या, methyl group, done, तो यहां हमें देखना है multiple bond हमने बोला ना, तो multiple bond को minimum number आना चाहिए, तो यहां पर देख, multiple bond जो है, ये दो number पर आ रहा है, अच्छा, यहां पर multiple bond दो यहां पर multiple bond तीन नंबर पर यहां से cross हो जाएगा यह रास्ता गया अब यह दो है तो multiple bond दो number पर multiple bond दो number पर और 4 number पर मिखाई चार number पर मिखाई दोनों का नाम लिखो same ही आएगा कुछ यह तो same है तो same ही आएगा तो क्या करेंगे हम say यह number ले लिया मतलब तुमने यह लाइन चूज़की ऐसे सीधे या फिर तुमने ऐसे से लेक्ट हूँ सेम यांसरा आपके हाँ सो क्या-क्या है देखो फूर नंबर पे मिठ खुरूप है तो फूर नंबर पे मिठायल है पहले का ममरा कारबन देखे है फूर पाच तो पैंट पैंट आ गया उसके बाद सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड तो डबल बॉन्ड है कौन से नंबर पर है दो नंबर पर तो टू इन फंक्शनल गृप सर नहीं है छोड़ो हो गया पैंट टू इन अब आगे, साइकलिक है या औसाइकलिक है तो छोड़ दो आगे सबस्टिटुएंट में कौन है भाई कौन से नंबर पर 4 मिधाइल पैंट 2 पैंट 2 पैंट नेक्स्ट यहां पर देखे यह देख लीए ना अब यह देखो 1 2 3 4 5 दन तो क्या होगय यहां से जाएंगे तो 4 नंबर पर double bond है यहां से जाएंगे तो एक नंबर वाला ले लिए अब पैंट आ गया है पैंट अब saturated unsaturated double bond है unsaturated कहां पर है एक नंबर पर ही है एक नंबर पर ही लिख देंगे पैंट वन इन आगे cyclic or cyclic or cyclic substitute अच्छा है क्या है दो है क्लोरीन क्लोरी बिथाई नहीं है और वो भी दो है तो डाय ओके तो कहां पर है 4 पर 4 4 डाय क्लोरो पैंट वन इन डन नेक्स्ट अब देखो वह दूनों वाला आने है double bond इंट पर bond वाला है क्के सो एक दो पी चार पांच डन पांच यहां से जाएंगे तो पांच यहां से जाओ उप्यस्टी पांच अब किसको पहले नंबर में तो डबल-bond पहले आता है टपल-bond क्या डबल-bond पहले आता है टपल-bond और double bond पहले आता है single bond से भी single bond हो इससे पहले देखो single bond से भी double bond पहले आता है तो इसलिए हमने यहां सक्षक्रों done और triple bond से भी double bond done तो single bond single का S double bond double का D एस से पहले भी दी आता है ट्रिपल कावे ले लो ट्रिपल बॉंड टी डबल बॉंड टी, तो टी से पहले भी दी आता है हा भा ओई हा आई हा से रिखो क्या नाम है पॉस 네 फाड़ अ पाड़ झालो छो तेलो इवल एक एक उतर भीराक कि शीहरूआ को एक आस्यास priority एक आस्यासु कि झालु जो भीकिन अचेखर एक कुछाल। पादद में जिए तो चया बोला हमने टिपल गॉंड से बी डावल आता हैं ती से पहले डि आता है और से पहले याद रहा हो ये पी रोल है लेकिन फिर लंबे-नंबे रूल वापस यह भी रूल था चुड़ो नहीं डावान से पहले भी डबल बॉंड आएगा तो डबल बॉंड वाला हम लिख लेते हैं कितने कार्बन है एक दू अभी यहां पे आधा में कार्बन लिखा हुआ है और आधे में डंडे डंडे लिखा है तो कोई बात में वान तू पाइच है तो पैंट अब सिंगल बॉंड मतलब यहां कहा अण से अगर ब назвender और चार नंबर पर डॉंड or यहां से देखे तो एक नंबर बन अचार नंबर पर दhurखे रुक वहार्फ निम पन लुके कि बायं सीख़ा है कि सिब्वेंड इंग्टन ब कर लुद्त मुदम्र को प्राइयर्टी घडी देना कि एक नमबर पर double bond और चार नमबर पर triple bond तो एक नमबर पर double bond मतलब one double bond मतलब alkyne तो one in तो paint one in चार नमबर पर triple bond तो four i am alkyne का four i am done so बन गया paint one in four i am functional group नहीं है और cyclic है substitute नहीं है खतब substitute होता का हूं बोल देते भाई मीथाई लिए जो भी हो done okay then say last okay this one एक दो तीन चार triple bond है triple bond है और single bond triple bond triple bond and single bond so एक दो तीन चार व्यूट है व्यूट है अच्छा कहां तोहां 2trp going worldwide यहां से देखेंगे तो बनफ़र है two और तरी पर है डोने साथ से हुआ हैं तोग्शा करोरे पहल का तूमмы नेमिंग स्टाइट करो स्से पहले इतना तो पता हैं तोग्शाका तो मेंविम देख लिया था लेकिन अनसेटुरटेडड का वाति था उसके बात जो क्मन नेम्स के लिए जनरली नॉर्मल और से नियो और से ऑईसो वो देखा वो थोड़ा ध्यान में रतना है किया व्य बनाया वै बनाया मतलबिव ब्यूतेन है अब बोल है कि भाई आईषो बनाना है तो इस अगम दो यह beb limited तो त्र चार तक लगा दूं वैसे नियोपेंटेन नियोपेंटेन मतलब 5 तो आ गया है पैंटेन हो गया है अब बोले नियोगेशन कोई भी एक प्लस वाला एंड है वहाँ पर एक और और आगे बढ़ा हो अब जो तुछेंगे और तो ज्यादा बूछेंगे हैं कि यह हुआ हमारा फॉस्ट लेक्शर अब जो ट्वेल्थ में भी रूल तो यही रहेंगे यही रूल रहेंगे लेकिन फॉंक्शनल गूरूप जो हमारा सेकेंड सफिक्स था फॉंक्शनल गूरूप यहाँ पर डिसकस किया नहीं है तो 12 में वही आएगा बोर में competitive exam में वही आने के chances है क्योंकि वो 12 में रखा हुआ है इसलिए लेकिन अगे 11 का यह आता होगा तभी तो गुआ आएगा क्योंकि यह रूल तो common ही है सिर्फ functional रूपयाड हो गया है तो वही word root first degree suffix अभी यह थाई नहीं secondary तो उसको छेड़ दी रहे था हूं लेकिन फिर इसके आगे आएगा ब्यूट 139 और फिर यहां पर मैंने डाल दिया है carboxylic acid तो तुम्हें बोलना पड़ेगा कि भाई यह सब है और एक number पे oic acid ऐसा भी बोलना पड़ेगा दर तो वह हम देखेंगे समझ में आया है यह पूरा समझ में आ अगया अच्छे से अब प्रैक्टिस करो जर्वत हो जो वीडियो फिर से देख लेना ओके एंड धेन यू ट्राइ हमने जो कल हैलो एलकेंज और हरो एरेंग्स की बात की वह वाला तुम ट्राइबल में गीवन है जो एक्जामपल गीवन है और जो इन टेक्स्ट में गीवन है वह तुम सिर्फ ट्राइ करो आई-उ-पी-स-शी निमिंग अधिरवाइस जो नही में है नहीं आएगा वो हम डिसकॉस है डन